नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। Delhi में 250 सीटों पर हुए एमसीडी के चुनावों पर मतदान के रुझान जो है वो आना शुरू हो चुके हैं। ईवीएम की काउंटिंग जो है वो दूसरे राउंड से तीसरे राउंड पर पहुंच चुकी है और जिस तरीके के रुझान, जो शुरुआती रुझान सामने आ रहे हैं, इसमें bharatiya janata party के लिए मिलती दिखाई दे रही है बड़ी बढ़त, तो वहीं दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी के लिए लगा है बड़ा झटका। आंकड़ों की बात करते हैं कि आखिरकार इन ढाई सौ सीटों में से कहां कहां bharatiya janata party जो है वो आगे चल रही है। आप शुरुआत करते हैं पहले द्वारका से। आपके लिए बता दें कि द्वारका में 18 सीटों में से bharatiya janata party जो है वो 12 पर आगे चल रही है। जिस तरीके से लगातार कहा जा रहा था कि इस बार जो है वो कांटे की टक्कर है bharatiya janata party और आम आदमी पार्टी के बीच में, आंकड़े बदल सकते हैं, आम आदमी पार्टी की सरकार बन सकती है एमसीडी में, पर जो अब रुझान सामने आ रहे हैं ये आम आदमी पार्टी के सपनों पर पानी फेरने जैसा है। इसलिए आपको बता दें कि द्वारका में 18 में से 12 सीटों पर bharatiya janata party आगे चल रही है। और इसी के साथ बात की जाए पीतमपुरा की, तो पीतमपुरा की 5 सीटों में से bharatiya janata party 4 सीटों पर आगे चल रही है। इसी तरीके से जो शुरुआती रुझान सामने आ रहे हैं, लगातार bharatiya janata party के आंकड़े जो हैं वो बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। जिस तरीके से हर जगह पर bharatiya janata party की सीटें आ रही हैं और वहीं आम आदमी पार्टी के तमाम प्रत्याशियों को इस तरीके से जीत हासिल होती हुई नहीं नजर आ रही है। द्वारका पीतमपुरा के बाद अगर बात करें आर के पुरम की, तो आर के पुरम में से 3 सीटों में से 2 पर bharatiya janata party आगे है और शाहदरा में से 33 में से 24 सीटों पर bharatiya janata party आगे चल रही है। अगर ईस्ट से लेकर वेस्ट में हर जगह पर इस समय bharatiya janata party का भगवा लहराता हुआ नजर आ रहा है। जिस तरीके से अनुमान लगाए जा रहे थे, एग्जिट पोल भी जो है वो फेल होते हुए नजर आ रहे हैं। इस बार चुनाव के जो आंकड़े हैं वो सामने आ रहे हैं। आपके लिए बता दें कि जहां एक तरफ शाहदरा में 33 में से 24 सीटों पर आगे चल रही है bharatiya janata party, तो इसी के साथ बवाना में 6 सीटों में से 4 पर bharatiya janata party जो है वो लगातार आगे बढ़त बनाई हुई है। इसी के साथ चांदनी चौक में 16 में से 10 सीटों पर bharatiya janata party आगे चल रही है। चांदनी चौक वही एरिया है जहां bharatiya janata party विधानसभा में जो है विधानसभा में कम सीटें मिली थी, पर जिस तरीके से अब जो एमसीडी के चुनाव हैं हर जगह पर bharatiya janata party कड़ी टक्कर देती हुई नजर आ रही है आम आदमी पार्टी के लिए। कहा जा रहा था कि ये मुकाबला त्रिकोणीय हो सकता है, कई जगह पर कांग्रेस के पार्षद जीत सकते हैं, आम आदमी पार्टी इस बार एमसीडी में काबिज हो सकती है, पर जो नतीजे हैं वो एक अलग ही तरीके से रुझान सामने आ रहे हैं कि bharatiya janata party फिर एक बार एमसीडी में चौथी बार काबिज होती हुई नजर आ रही है। चलिए चांदनी चौक के बाद अगर बात करें लाजपत नगर की, लाजपत नगर में 5 सीटों में से 4 सीटों पर bharatiya janata party अभी भी अपनी बढ़त बनाए हुए है और वहीं आम आदमी पार्टी जो है वो कहीं ना कहीं काफी ज्यादा पीछे चल रही है भारतीय जनता पार्टी से। आ, अगर हम साउथ Delhi की बात करें तो आरकेपुरम से लेकर लाजपत नगर तमाम ऐसे एरिया हैं जो साउथ Delhi में आते हैं और साउथ Delhi की जगह यानी कि सीटों पर बढ़त जो भारतीय जनता पार्टी अभी भी बनाई हुई है, ये लगातार दिखा रहा है कि इस बार जो आंकड़े हैं, जो आंकड़े सामने आ रहे हैं, तीसरे राउंड की जो काउंटिंग है, इसमें भारतीय जनता पार्टी के लिए अभी कुछ देर बाद जो नतीजे हैं वो सही और शुभ साबित हो सकते हैं, यानी कि फिर एक बार सत्ता में काबिज हो सकती है भारतीय जनता पार्टी। जहां एक तरफ लाजपत नगर के बाद अगर नजफगढ़ की बात करें तो वहां पर भी चार में से तीन पर बढ़त बनाए हुए दिखाई दे रही है भारतीय जनता पार्टी। उसके साथ द्वारका में अठारह में से तेरह सीटों पर भारतीय जनता पार्टी आगे है। ग्रेटर कैलाश में तीन में से तीन, पूरा स्वीप क्लीन, यानी कि ग्रेटर कैलाश में तीनों ही सीटों पर भारतीय जनता पार्टी काबिज दिखाई दे रही है और यहां पर भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले जो है वो कोई भी आगे नहीं आ रहा है। BJP की अब एक सौ छब्बीस सीटें और वहीं अगर आम आदमी पार्टी की बात करें तो वो काफी ज्यादा पीछे नजर आ रही है। एमसीडी का जो ये महायुद्ध है जिस तरीके से अब आगे बढ़ता जा रहा है, कहीं आम आदमी पार्टी आगे दिखाई दे रही है तो कहीं भारतीय जनता पार्टी पर ज्यादातर सीटें ऐसी हैं जहां पर भारतीय जनता पार्टी के आंकड़े जो हैं वो लगातार इस महायुद्ध में आगे निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं। दो सौ तीस तक जो सीटें हैं उनकी काउंटिंग हो चुकी है। अब से कुछ ही देर में पता चल जाएगा कि आखिरकार कौन सी पार्टी जो है वो काबिज होगी एमसीडी में, जिस तरीके से आंकड़े सामने आ रहे हैं। और आम आदमी जहां BJP एक सौ पच्चीस यानी कि एक सौ पच्चीस पर है तो वहीं आ, आम आदमी पार्टी जो है वो एक सौ उन्नीस पर दिखाई दे रही है। आम आदमी पार्टी के तमाम बड़े नेता जो हैं वो उन बातों को करते हुए नजर आए कि इस बार आम आदमी पार्टी की सरकार जो है वो आने वाली है एमसीडी में। पर वहीं रुझान यानी कि ढाई सौ सीटों की आंकड़ों की बात करें तो एक सौ पच्चीस पर भारतीय जनता पार्टी है और वहीं एक सौ उन्नीस पर आम आदमी पार्टी नजर आ रही है। अच्छा, इसके बाद अगर बात करें लक्ष्मी नगर की, ग्रेटर कैलाश और लक्ष्मी नगर में यही हाल है। लक्ष्मी नगर में से लक्ष्मी नगर में भी चौदह में से चौदह सीटें भारतीय जनता पार्टी आगे चल रही है और वहां पर सुपड़ा साफ दिखाई दे रहा है आम आदमी पार्टी का, जिस तरीके से रुझान नतीजे सामने आ रहे हैं। इसके साथ बात की जाए मेहरौली की, मेहरौली में से भी छह दस सीटों में से छह सीटों पर भारतीय जनता पार्टी लगातार जो है वो अपनी बढ़त बनाए हुए है। और वहीं अगर आम आदमी पार्टी और BJP के बीच की सीटों का आंकड़ा देखा जाए तो अभी भी चार से पांच सीटें हैं जिन पर आगे चल रही है भारतीय जनता पार्टी। और इसीलिए हम कह रहे हैं कि ढाई सौ में से भारतीय जनता पार्टी एक सौ पच्चीस पर है और वहीं आम आदमी पार्टी उन्नीस पर नजर आ रही है। रजौरी गार्डन में भी नौ में से सात सीटों पर भारतीय जनता पार्टी आगे है और शाहीन बाग जहां पर कई सालों तक प्रोटेस्ट चला, भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ कई बार नारेबाजी भी हुई, पर यह प्रत्याशी यानी कि एमसीडी के चुनावों में भी भगवा लहराता हुआ नजर आ रहा है शाहीन बाग के एरिया में। वहां पर भी पांच सीटों में से तीन सीटों पर आगे चल रही है भारतीय जनता पार्टी। इसी के साथ जनकपुरी में भी 19 में से 16 पर भारतीय जनता पार्टी लगातार अपनी बढ़त बनाए हुए है। सेकंड राउंड की जो ईवीएम की काउंटिंग खत्म हो चुकी है, थर्ड राउंड अब शुरू हो चुका है और धीरे धीरे करके ये काउंटिंग जो है वो जल्द ही खत्म होने वाली है। पता चलने वाला है कि आखिरकार एमसीडी का जो महायुद्ध है उसमें किसने बाजी मारी है। जिस तरीके से आंकड़े सामने आ रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी फिर एक बार एमसीडी में अपनी सरकार बनाती हुई नजर आ रही है। चाहे फिर हम बात करें विकास का मुद्दा हो, तमाम इस तरीके के मुद्दे जो हैं जो कि इस चुनाव में लड़े गए, जहां एक तरफ आम आदमी पार्टी ने भारतीय जनता पार्टी को लेकर कूड़े को लेकर लगातार राजनीति की गई। और इसी के साथ बात करें कि जहां एक तरफ भारतीय जनता पार्टी 125 सीटों पर है, कांग्रेस को लेकर पहले से ही ये रुझान जो है वो सामने आ रहे थे, मत सामने आ रहे थे लोगों के कि कांग्रेस इस बार एमसीडी में भी नजर नहीं आने वाली है। और यही हाल अब रुझानों में भी नजर आ रहा है कि एक तरफ भारतीय जनता पार्टी 125 पर लगातार बढ़त बनाए हुए है और जगहों का नाम और सीटों की बात भी हमने बताई है कि कहां कहां पर भारतीय जनता पार्टी जो है वो लगातार बढ़त बना रही है और कहां कहां पर भारतीय जनता पार्टी आगे चल रही है। इसी के साथ कांग्रेस की जो पांच सीटें हैं, कांग्रेस पांच पर है और अदर्स की भी एक दो सीटें ही दिखाई दे रही हैं, पर भारतीय जनता पार्टी फिर एक बार एमसीडी में कमल खिलाती हुई नजर आ रही है। जो मुद्दे थे, जो भारतीय जनता पार्टी जिन मुद्दों को लेकर इस एमसीडी चुनावों में लड़ी और तमाम बड़े नेता जो हैं वो ग्राउंड पर भी उतरे, आज उन्हीं तमाम चीजों का जो फल है वो आज भारतीय जनता पार्टी को मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। और आम आदमी पार्टी को लेकर जो खुलासे, तिहाड़ जेल और जो तमाम जो खुलासे हुए, चाहे फिर वो शराब घोटाला हो या फिर तमाम और बड़ी चीजें, आज उन तमाम चीजों के चलते बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ सकता है आम आदमी पार्टी को, जो रुझान अब सामने आ रहे हैं। खैर, इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।